दोस्तों, अगर आप HDFC Tata new credit card apply कर करके थक चुके हैं या फिर HDFC Tata new credit card अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि अगर आप HDFC bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अगर इनमें से किसी भी credit card को अप्लाई करते हैं तो यहाँ HDFC bank की एक खास बात होती है कि आपके सिबिल स्कोर के बेस्ड पर HDFC bank हर एक कस्टमर को तीन credit card अपनी तरफ से शो करता है, जिसमें कि आपको किसी एक credit card को चूज करके उसे अप्लाई करना होता है। एंड यहाँ आपने देखा होगा कि 90% अगर आप HDFC Tata new credit card apply करने की कोशिश करते हैं तो आपको ये credit card शो होता ही नहीं है। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से 100% HDFC Tata new credit card या फिर HDFC Tata new infinity credit card को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड चलिए दोस्तों, अब मैं आपको credit card apply करके दिखाता हूं कि आप किस तरह से 100% tata new credit card apply कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक स्पेशल credit card को अप्लाई करने का लिंक दिया है। अगर आप इस लिंक के जरिए इनमें से किसी भी credit card को अप्लाई करते हैं तो आप 100% टाटा के credit card को अप्लाई कर सकेंगे, because ये जो लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ ये डायरेक्ट टाटा के credit card को अप्लाई करने का ही लिंक है। एंड जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप HDFC bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। एंड लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसके बाद आप चाहें तो अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर सकते हैं या फिर आप अपना पैन कार्ड एंटर कर सकते हैं। तो फिलहाल चलिए यहाँ से मैंने मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है एंड उसके बाद यहाँ से मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर दी है। एंड उसके बाद आपको गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड then उसके बाद ओटीपी एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद व्यू द बेस्ट कार्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोफाइल के बेस्ड पर या तो आपको Tata new plus credit card show होगा या फिर इन्फिनिटी credit card, जो भी credit card आपको शो हो आप यहां से उस credit card को अप्लाई कर सकते हैं। एंड आप नीचे स्क्रॉल करके एंड जो भी इस credit card के बेनिफिट हैं आप उसको यहां से देख सकते हैं। वैसे टाटा के credit card को अप्लाई करने का जो मोस्टली लोगों का मोटिव है वो यूपीआई पेमेंट के ऊपर कैशबैक अर्न करना है और साथ में आपको इन्फिनिटी credit card के अंदर 10% तक का कैशबैक मिल जाता है और आपको प्लस credit card के अंदर 7% तक का कैशबैक मिल जाता है। बाकी आप अगर डिटेल में जानना चाहते हैं इस credit card के सभी बेनिफिट को तो मैं ऑलरेडी अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूं, उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद जैसा कि आप इसकी फ़ी वगैरह देख सकते हैं, यहाँ आपको फ़ी भी देखने को मिल जाएगी। एंड उसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है एंड गेट दिस कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको अपनी कुछ बेसिक सी डिटेल एंटर करनी है, जैसे कि आपका नाम हो गया, आपकी ईमेल आईडी हो गई, आपका पैन कार्ड वगैरह हो गया और जो भी आपका एड्रेस वगैरह है आप यहाँ पर उसको फिल कीजिए। एंड अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद एम्प्लॉयमेंट टाइप के अंदर अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड अगर आप एक सैलरीड पर्सन है या हाउस वाइफ है या स्टूडेंट है, जो भी हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। फिलहाल यहाँ पर मैं सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड उसके बाद आपको यहाँ कंपनी का नाम टाइप करना है। अगर आप एक सैलरी पर्सन है तो आप किस कंपनी के अंदर नौकरी करते हैं उसका नाम टाइप करना है। अगर आपकी खुद की कंपनी है, अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद की दुकान है, तो आपको यहाँ अपनी दुकान का नाम टाइप करना है। एंड उसके बाद आप अपनी डेजिग्नेशन यानी कि आपकी पोजीशन क्या है उस कंपनी के अंदर, यहाँ पर आप वो टाइप कर दीजिए। एंड then उसके बाद आपको जो भी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, आपको इनमें से किसी भी ऑप्शन को बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, जैसे हैं बिल्कुल वैसे रहने दीजिए। एंड उसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है and then submit and verify वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ आपको अपनी एप्लीकेशन को वेरीफाई करना है। एंड आप अपनी एप्लीकेशन को तीन तरह से वेरीफाई कर सकते हैं, एक डेबिट कार्ड और एटीएम कार्ड के थ्रू, एक आधार कार्ड के ओटीपी के थ्रू, और अगर आपकी नेट बैंकिंग ऑलरेडी आपने बनाई हुई है तो आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर मैं डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करने वाला हूँ, तो फिलहाल मैंने यहाँ से डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया है। एंड then उसके बाद आपको अपने डेबिट कार्ड की जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह है उसे यहाँ पर एंटर करना है, जैसे कि आपके डेबिट कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट एंड then उसके बाद एक्सपायरी डेट और आपका जो भी एटीएम पिन वगैरह है आप उसको यहाँ पर एंटर कीजिए। एंड वेरीफाई कार्ड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद। एंड उसके बाद अगर आप लकी हुए मेरी तरह तो आपका credit card hand to hand approved हो जाएगा, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। अगर आपके सामने your credit card application successful का अगर इस तरह से मैसेज आता है एंड यहाँ पर अगर आपको टाइम शो किया जाता है कि जैसे कि मेरे केस में सात से दस दिन का टाइम यहाँ पर शो किया जा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि मेरा credit card अब हंड्रेड परसेंट अप्रूव्ड हो चुका है। एंड अगर आपके सामने इस तरह का मैसेज नहीं आता है तो यहाँ आपको एक एक्स्ट्रा स्टेप देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर आपको एक video KYC करने का ऑप्शन मिलेगा। आप डायरेक्टली यहाँ से video KYC कर सकते हैं। video KYC के दौरान आपसे कुछ बेसिक सी डिटेल मांगी जाएगी, जैसे कि आपका पैन कार्ड आपसे पूछा जाएगा, पैन कार्ड की फोटो क्लिक की जाएगी, आपसे साइन कराए जाएंगे ऑन कैमरा। तो कुछ बेसिक सी बातें आपसे पूछी जाएंगी कस्टमर केयर के ज़रिए, आप वो सारी की सारी बता दीजिए। एंड उसके बाद आपका credit card अप्रूव्ड होने के चांस इस टाइम लगभग 90% हैं। एंड सो अगर आपका credit card इंस्टेंट अगर अप्रूव्ड हो जाता है तो नेक्स्ट डे आपके सामने एक टेक्स्ट मैसेज आएगा जिसके अंदर आपके credit card के लास्ट के फोर डिजिट आपको भेजे जाएंगे एंड उसके अंदर आपसे कहा जाएगा कि आप अपने credit card को एक्टिवेट कर लीजिए। तो अगर आपके पास इस तरह का मैसेज आ जाता है या फिर ईमेल आता है तो आपको अपने credit card को किस तरह से एक्टिवेट करना है, जबकि आपका credit card आपको फिजिकली एक से दो वीक के अंदर रिसीव होगा। मे बी हो सकता है कि एक वीक के अंदर ही आपको रिसीव हो जाए। तो अगर आपको credit card रिसीव नहीं हुआ है, अगर आपके पास अगर टेक्स्ट मैसेज आता है तो सिंपली आपको HDFC bank की जो नेट बैंकिंग एप्लीकेशन है उसे अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना है एंड उसके बाद आपको उस एप्लीकेशन को ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद बॉटम में आपको एक मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको मोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड my card वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। एंड जैसे ही आप my card वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है एंड उसके बाद यहाँ आपको एक ओटीपी आएगा मोबाइल पे, ओटीपी एंटर करना है, सबमिट पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप सबमिट करते हैं तो आपका credit card जो कि आपने रिसेंटली अप्लाई किया था वो यहाँ आपको शो हो जाएगा। सिंपली यहाँ आपको एंटर लास्ट फोर डिजिट का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जो आपके पास टेक्स्ट मैसेज आया है उसके अंदर जो आपको credit card के लास्ट के फोर डिजिट शो हो रहे हैं, यानी कि जो भेजे गए हैं आपको वो फोर डिजिट यहाँ पर एंटर करने हैं। एंड then उसके बाद ऐड प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है एंड उसके बाद आपका जो credit card है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा माई कार्ड की एप्लीकेशन के अंदर। एंड इस एप्लीकेशन के जरिए आप अपने credit card के पिन को चेंज कर सकते हैं, आप अपने credit card को कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब कि जो इसके ट्रांजैक्शन हैं आप उनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर आपको HDFC Tata new credit card apply करना है तो ये बेस्ट टाइम है इस credit card को अप्लाई करने का। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि फिलहाल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने इस credit card को अप्लाई करने का लिंक दिया है वो एक स्पेशल लिंक है, आप उस लिंक के जरिए ही डायरेक्ट इनमें से किसी भी एक credit card को अप्लाई कर सकते हैं। तो देर किस बात की, अभी जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ट्राई करके देखिए कि आपका credit card अप्रूव्ड हो रहा है या नहीं। और अगर आपका credit card अप्रूव्ड हो जाता है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरे लिंक से आपका credit card अप्रूव्ड हुआ है।